दुबई अपने ओल रिजर्व की वज़े से इतना रिच नहीं बना है, तो फिर वो किन चीजों की वज़े से रिच बना है? दुबई में ओल डिसकर हुए जाधा टाइम नहीं हुआ, 1966 में दुबई में ओल पाया गया, और आज ओल दुबई की इंकम में सिर्फ 1% कंट्रिबूट करता है, तो फिर दुबई इतना रिच कैसे? जब शुरुवात में दुबई ओल से पैसा कमाती थी, तब तब के के साथ, वर्ल्ड का सबसे बड़ा फ्री जोन है, अब दुबई में ऐसे 30 फ्री जोन से, जहाँ पर फॉरंग बिजनेस को टैक्स ब्रेक्स मिलते हैं, कस्टम डुटी बेनिफिट्स और साथ ही रेश्रिक्शन भी कम होती हैं, और साथ ही लो टैक्स रेट और कुछ लिमिट